हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय सामाजिक अध्ययन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी ये वर्कशीट वीक नंबर वन के लिए है और टॉपिक है बच्चों, भारत एक परिचय। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चे शुरू करते हैं। सभी बच्चे सबसे पहले यहाँ पर अपना अपना नाम लिखेंगे। अब बच्चों क्वेश्चन है, नीचे दिए गए नक्शे को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो बच्चों, ये यहाँ पर भारत का नक्शा है। सभी बच्चे इसे ध्यान से देखेंगे और प्रश्नों के उत्तर देंगे। प्रश्न है यहाँ पर भारत के सबसे उत्तर का एक राज्य। उत्तर दिशा में बच्चों भारत की में कौन सा राज्य है? लद्दाख। भारत के मध्य में स्थित एक राज्य, तो भारत के बीच में कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है भारत के दक्षिण में स्थित दो राज्य। भारत की दक्षिण दिशा में स्थित कौन से दो राज्य हैं? केरल एंड तमिलनाडु। भारत के पश्चिम दिशा में स्थित एक राज्य, तो पश्चिम दिशा में कौन सा राज्य स्थित है? गुजरात। अब है बच्चे यहाँ पर सही उत्तर चुनकर खाली स्थान भरिए। भारत में कुल राज्य हैं कितने हैं बच्चों? 28, तो यहाँ पर 28 लिखेंगे। मानचित्र में नदियों को किस रंग से दिखाया जाता है? काले, नीले, हरे, लाल। तो कौन से रंग से दिखाया जाता है? नीले रंग से, तो यहाँ पर नीला लिखेंगे। भारत के उत्तर में पर्वतमाला, तो कौन सी पर्वतमाला है? हिमालय, यहाँ पर हिमालय लिखेंगे। नेक्स्ट है भारत की राजधानी है, तो बच्चों भारत की राजधानी है नई दिल्ली। नेक्स्ट है निम्नलिखित राज्यों को उनमें बोली जाने वाली भाषाओं से मिलाइए। तो बच्चे यहाँ पर राज्यों के नाम हैं और कुछ बोलियां हैं। महाराष्ट्र में कौन सी भाषा बोली जाती है? मराठी। तमिलनाडु में तमिल। पंजाब में भाषा बोली जाती है पंजाबी। गुजरात में गुजराती। केरल में मलयालम। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, अपने परिवार के सदस्यों से चर्चा कीजिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपके गांव का क्या नाम है? तो बच्चों यहाँ पर सभी अपने अपने गांव का नाम लिखेंगे, जैसे कि खतौली, वह कौन से राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में। वहाँ कौन सी भाषाएं बोली जाती हैं? तो बच्चों कौन सी भाषाएं बोली जाती हैं? हिंदी। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित तरीके से भारत के मानचित्र को भरिए। बंगाल की खाड़ी और अरब सागर को नीले रंग से दर्शाइए। तो बच्चों अरब सागर और बंगाल की खाड़ी को नीले रंग से दिखाना है। उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और बिहार को अपनी पसंद के रंग से दर्शाइए। हिमालय पर्वतमाला को भूरे रंग से दर्शाइए। तो बच्चे सबसे पहले देखते हैं बंगाल की खाड़ी और अरब सागर। तो बच्चों ये है बंगाल की खाड़ी और ये है अरब सागर, इसमें सभी बच्चे नीला रंग भरेंगे। अब बच्चों यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य, बिहार राज्य और अरुणाचल प्रदेश राज्य, यहाँ पर आप अपनी चॉइस से कोई सा भी रंग भर सकते हैं। और बच्चों ये है हिमालय पर्वतमाला, इसमें आपको ब्राउन कलर करना है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.